क्या है आज की बात? मेरी बात, आपकी बात, हर किसी की बात। देश, दुनिया, गाँव, देहात, सत्ता, समाज, संस्कृति, मीडिया और सियासत, सबकी बात। न्यूज़ क्लिक का वीकली शो आज की बात मेरे साथ। दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम आज की बात के साथ मैं Urmilesh. बिहार में जातिवार सर्वेक्षण का जो आंकड़ा आया है, बल्कि आंकड़ा क्या कहिए, आंकड़ों की पूरी की पूरी किताब जो आई है, जो रिपोर्ट आई है, उसने भारतीय जनता पार्टी केंद्र में सत्तारूढ़ और बिहार में भी कुछ समय पहले तक सत्तारूढ़ रही पार्टी को वाकई मुश्किलों में डाल दिया है। बुरी तरह भारतीय जनता पार्टी नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव की सरकार के द्वारा जो एक व्यूह जो रचा गया है उसमें बुरी तरह फंस गई है। कोशिश थी कि बिहार को जनवरी महीने से हिंदू मुसलमान के बीच में बांटा जाए, मंदिर मस्जिद के नाम पर तमाम तरह का ध्रुवीकरण किया जाए समाज का और उसके नाम पर चुनावी फसल उगाई जाए। लेकिन उससे पहले ही जातिवार सर्वेक्षण के आंकड़े अब पूरी तरह पब्लिक कर दिए गए। अब तक केवल जातियों की संख्या 2 अक्टूबर को बताई गई थी, लेकिन मंगलवार को बिहार विधानसभा के विशेष सत्र में नीतीश कुमार की सरकार ने सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स पब्लिक कर दिए। बाकायदे उन्होंने एक किताब की शक्ल में पूरी रिपोर्ट जो है पेश कर दी। इसमें रोजगार से लेकर के शिक्षा तक के, आवासीय स्थिति से लेकर कंप्यूटर पर किसकी कितनी पहुंच है, इंटरनेट सहित कंप्यूटर और कम और इंटरनेट विहीन कंप्यूटर, कहां कहां किसकी कितनी हिस्सेदारी है, तमाम ऐसे आंकड़ों को पब्लिक कर दिया गया है। दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी बहुत होपफुल थी कि दिसंबर जनवरी आते आते हालात वो बदल देगी और नीतीश कुमार तेजस्वी यादव की सरकार को घेर लेगी। बल्कि वो तो ये भी आशा कर रहे थे कि अपने कॉन्ट्रडिक्शन से ये सरकार स्वयं ही गिर जाए। लेकिन अब इन आंकड़ों के पब्लिक होने के बाद जिस तरह जनता में रिस्पांस बिहार के दिखाई दे रहा है सरकार के पक्ष में, उससे तो ये लगता है कि अब इस सरकार की जो ताकत है, इसकी जो एकजुटता है, और ज़्यादा और ज़्यादा बढ़ गई है। साथ ही नीतीश कुमार ने पचहत्तर फीसदी आरक्षण का ऐलान भी कर दिया है। भारतीय जनता पार्टी ने जो 10 परसेंट आरक्षण ईडब्ल्यूएस को दिया था, यानी अपर कास्ट के लोगों को 10 परसेंट आर्थिक आधार पर पिछड़ापन के नाम पर दिया था, उसको भी जारी रखने का फैसला किया है। लेकिन जो टोटल रिजर्वेशन है वो पंद्रह कुल मिलाकर पैंसठ फीसदी कर दिया है। जो 49.5 परसेंट था वो टोटल 65 परसेंट बना दिया गया है। बनाने का एक तरह से अभी फैसला हुआ है, लेकिन इसको कानूनी जामा पहना, पहनाना पड़ेगा और वो मुख्यमंत्री ऐलान कर चुके हैं कि वो जल्दी से जल्दी इस मामले में कानूनी पहल भी कर लेंगे। जिस शिद्दत के साथ ये आंकड़े सामने आए हैं और देश में पहली बार किसी राज्य सरकार के ऐसे आंकड़े पब्लिक हुए हैं, उससे यही लगता है कि सरकार वाकई कमिटेड है कि इसको मंजिले मकसूद तक वो पहुंचाएगी। तो मुझे लगता है कि पैंसठ फीसदी आरक्षण और plus ten percent E W S upper caste आरक्षण, इसको जोड़कर पचहत्तर फीसदी करने में कोई कोर कसर नीतीश कुमार की सरकार नहीं छोड़ेगी। अब मैंने जो बात की शुरुआत की थी भारतीय जनता पार्टी की मुश्किलों की, पिछले दिनों अमित शाह जी बिहार गए थे और बिहार के मुजफ्फरपुर में उन्होंने रैली की थी और जनता से कहा था कि 2014 में आपने BJP और अलायंस को मिलाकर 31 सीटें दी थी। वो बताना भूल गए कि BJP को 31 सीटें नहीं मिली थी, BJP और जेडीयू को मिलाकर मिली थी। फिर उनतालीस सीटों की बात उन्होंने की 2019 में, तब भी स्थिति वही थी, अलायंस था। अब इस बार वो कहकर आए हैं मुजफ्फरपुर में लोगों को, बिहार वासियों को, कि आप लोग हमको 40 में 40 सीटें दीजिए। लेकिन इस घटना के बाद जो हालात पैदा दिखाई होते दिखाई पर होते नजर आ रहे हैं, उससे तो यह लगता है कि वाकई भारतीय जनता पार्टी मुश्किल में फंस गई है। जिस आरक्षण के बढ़ाए जाने का वो हर जगह विरोध करती है, चाहे वो तमिलनाडु हो चाहे छत्तीसगढ़ हो, जहां कहीं भी आरक्षण के बढ़ाए जाने की, खासकर दलितों या ओबीसी को जहां भी प्रयास होता है, BJP आरएसएस घनघोर विरोध उसका करते हैं। लेकिन बिहार एकमात्र एक्सेप्शन है जहां आरक्षण बढ़ाए जाने की जो पेशकश है नीतीश कुमार सरकार की, जो पहल है, उसके समर्थन में उतर आई है BJP. करे क्या? अगर वो समर्थन न करे तो उसका जो थोड़ा बहुत बचा खुचा है वो भी डूब जाएगा। तो अपनी लुटिया पूरी तरह डूबने से बचाने के लिए सम्राट चौधरी, जो प्रदेश BJP के अध्यक्ष हैं, उन्होंने ऐलान कर दिया कि वो जातिवार सर्वेक्षण की रोशनी में जो आरक्षण की जो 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 सीमा है वो जो बढ़ाई जा रही है सरकार द्वारा, उसका वो समर्थन करेंगे। अब केंद्र से पूछकर उन्होंने किया या नहीं किया, ये तो वो जाने। लेकिन कोई भी राजनीतिक रूप से जागरूक व्यक्ति ये जानता है कि BJP में आरएसएस और बीजेसी BJP की टॉप लीडरशिप से पूछे बगैर कोई काम नहीं होता। तो निश्चित रूप से उनको सिग्नल मिला है केंद्रीय नेतृत्व का, तभी उन्होंने ऐसा फैसला किया है कि वो समर्थन करेंगे। लेकिन इस समर्थन को काफी कष्ट से, बहुत मुश्किल झेल कर आरएसएस आरएसएस और BJP की लीडरशिप ने ओके किया होगा। जो लोग हमेशा पिछड़ों के आरक्षण की समीक्षा की बात करते रहे हैं कि इसकी समीक्षा की जानी चाहिए, वो लोग उसकी सीमा बढ़ाने पर सहमत हो जाएँ, ये चुनावी मजबूरी नहीं तो और क्या है। लेकिन दोस्तों, जो आंकड़े आए हैं जातिवार सर्वेक्षण के, वो ये बताते हैं कि आरक्षण क्यों जरूरी है, और वो ये भी बताते हैं कि जाति का अमीरी और गरीबी से वाकई रिश्ता है, जो अब तक नहीं माना जाता रहा है। बहुत सारे खेमे शिक्षा शास्त्रियों का, समाजशास्त्रियों का, विद्वानों का, पत्रकारों और संपादकों का कहता रहा है कि जाति न पूछो साधुओं की। वो मानते रहे कि जाति जो है वो हवा में है, एक मिथ्या चेतना है। लेकिन अब तो जाति एक असलियत उजागर हो गई है इस पूरे सर्वेक्षण में कि वाकई जाति के आधार पर अमीरी और गरीबी भी बंटी हुई है। बिहार के इस जातिवार सर्वेक्षण से यह भी बात सामने आई है कि जो हिंदू अपर कास्ट या मुस्लिम अपर कास्ट जो पार्टियाँ हैं, अरे जो समूह हैं, उनके पास जमीन जायदाद ज़्यादा है, भारी बड़ी पैमाने पर है। और जो पिछड़े वर्ग के लोग हैं, छः हजार रुपये केवल आय उनकी है मासिक, छः हजार आय, छः हजार रुपये तक। पचास हजार रुपये मासिक आय जिनकी है, उनमें भी पिछड़ों की तादाद बहुत कम है। वो आंकड़ा हम आपको अभी पेश कर देंगे। इसी तरह से अन्य क्षेत्रों में भी यही पिछड़ापन दिखाई देता है, एस सी एस टी के बीच में और ओबीसी के बीच में, ईबीसी के बीच में। यानी जाति के आधार पर अमीरी और गरीबी बंटी दिखाई देती है। ये इस जातिवार सर्वेक्षण के नतीजे से बिल्कुल सामने उभर कर बात आती है। मुझे लगता है कि इसने भारतीय जनता पार्टी को मजबूर कर दिया कि वो बैकवर्ड कम्युनिटी के रिजर्वेशन को बढ़ाने के प्रस्ताव पर समर्थन दें, वरना जनता उनको निरुत्तर कर देगी, जन, जनता उनको बेहद निराश कर देगी आने वाले चुनाव में। अब भारतीय जनता पार्टी देखना है कि आगे बिहार की राजनीति में किस तरह क्या कदम ताल करती है और कैसे जो एक बड़ा फैसला नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव की सरकार ने किया है, एक तरह से BJP को निरुत्तर कर दिया है। उसके पास कुछ बचा नहीं है कि वो करे क्या, कैसे काउंटर करे। सारे के सारे उनके हाथ से जो इनिशिएटिव हो सकते थे उनकी ओर से, जिसका वो इंतजार कर रहे थे जनवरी महीने का, तो अब हिंदू मुस्लिम में बांटना, मंदिर और मस्जिद में बांटना समाज को उनके लिए बेहद मुश्किल हो जाएगा। अमीरी और गरीबी का सवाल है, रोजगार का सवाल है, लोगों के आवास का सवाल है। तो दोस्तों आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।